Hey guys, welcome to all of you on my YouTube channel Sarkari Bharat. So guys, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं, जैसा को आपको अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, SSC MTS 2020 के बारे में। और मैं इस वीडियो के अंदर आपसे बात भी करूंगा 2021 के बारे में भी, यानी कि जो न्यू वैकेंसी आने वाली है उसके बारे में भी बात करने वाला हूं। और आपसे इस वीडियो के अंदर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के में क्या-क्या चाहिए, ये क्वेश्चन ये मान लीजिए कि बहुत ज़्यादा स्टूडेंट का मेरे से पूछा जा रहा है कि सर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आखिरकार हमें क्या-क्या चाहिए SSC MTS के लिए। हालांकि मैंने इसके ऊपर एक वीडियो दे रखा है, लेकिन एक और वीडियो आपके लिए लाया हूं, आप ही की डिमांड पर लाया हूं। बहुत सारे स्टूडेंट ने इस बात की डिमांड की थी तो आपके लिए लेकर आया हूं। और हाँ, जो स्टूडेंट फेल हो गए हैं उनका लिस्ट में नाम नहीं आया है, कट ऑफ से ऊपर उनका नहीं हो पाया है, तो उनके लिए हालांकि बहुत ज़्यादा दुख मुझे भी है, क्योंकि बहुत स्टूडेंट ऐसे थे, मेरे फेवरेट स्टूडेंट्स में से कुछ स्टूडेंट ऐसे थे कि जिनका पॉइंट वन फाइव मार्क्स से भी रह गया है। एक दो स्टूडेंट तो ऐसा था जिनका पॉइंट फाइव मार्क्स से रह गया। तो अब आप सोचिए कि कितना ज़्यादा दुख होगा उन स्टूडेंट्स को, और शायद उनकी बराबर, उनकी बराबर तो नहीं, लेकिन हाँ मुझे भी बहुत ज़्यादा दुख है कि उन स्टूडेंट का नहीं हुआ। कोई बात नहीं यार, फिर मौका मिलेगा, फिर हम करेंगे, पर लेकिन अपनी मेहनत को नहीं छोड़ेंगे। ये हमारा वादा है आपसे, और आप भी मुझसे वादा कीजिए कि सर हम मेहनत नहीं छोड़ेंगे, हम फेल हुए तो क्या, अभी हम सेलेक्ट होने के लिए ही बने हैं, आगे फिर तैयारी करेंगे। और हाँ, जिनका सिलेक्शन हो गया है, लिस्ट में जिनका नाम आ गया है, उनको मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन, बहुत बहुत बधाइयाँ मेरे, आ, मेरी तरफ से आप सभी को, और आपका फाइनल तक हो जाए मैं यही चाहता हूँ। फ्रेंड्स, आप सभी को बता दूँ कि अगर आप देखिए न्यू बैक, जो स्टूडेंट फेल हो गए हैं, सबसे पहले उन्हीं पर बोलूँगा यार, दर्द होता है जब कोई फेल हो जाता है। तो जो स्टूडेंट फेल हो गए हैं आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। 2 फरवरी से आपके लिए SSC MTS की न्यू वैकेंसी आ रही है, तो आप इसका नोटिफिकेशन भी आ चुका है। आप सबको पता है कि इसका नोटिफिकेशन एक तरीके से मतलब, आ, कैलेंडर में इसके बारे में बता दिया है, नोटिफिकेशन का मतलब कैलेंडर में बता दिया है, एसएससी के कैलेंडर में, कि जो आपकी भर्ती है ये 2 फरवरी से आएगी। आप अपना ऑनलाइन फॉर्म 2 फरवरी से भर पाएंगे। तो ये फरवरी, आ, ये जो 2021 है, अब 2020 में अगर आपको नहीं मिली तो कोई बात नहीं, 2021 में ले लेंगे। देखिए, अब इस जो 2 फरवरी से ये वैकेंसी आ रही है, उन स्टूडेंट को बता दूं सबसे पहले कि आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, अपना फॉर्म भरिए और अभी से आप अपनी तैयारी में लग जाइए। देखिए बहुत टाइम है, जब तक आप अच्छे से तैयारी कर लीजिए। और अब के जो पॉइंट फाइव बचा नहीं है, अगली बार उसे 10 मार्क्स ऊपर कर दीजिएगा, इतनी मेहनत करनी है इस बार। और आपके लिए मैं भी classes free of cost start करने वाला हूँ SSC MTS के लिए। अब बात करते हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जो स्टूडेंट क्वालिफाई कर चुके हैं लेकिन उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में नहीं पता, पता भी है तो उनको आधा, अधूरा पता है, पूरा नहीं पता।
तो उनके बारे में बताने वाला हूँ कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आखिरकार क्या-क्या चाहिए। अब आपको बताता हूँ टायर टू में कट ऑफ लगी है क्या, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। देखिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में आपको सब कुछ बताऊंगा, लास्ट तक बने रहिएगा मेरे साथ। टायर टू में कट ऑफ क्या लगी है क्या, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो आप सभी को बता दूं, हाँ टायर टू में आपकी कट ऑफ लगी है। देखिए जो आपके जो नोटिस आया था, नोटिस में जिन स्टूडेंट्स के नाम आए थे और एक और नोटिफिकेशन आया था जिसके अंदर कट ऑफ बताई गई थी, तो उस कट ऑफ के अंदर स्टेट वाइज, किसकी बात कर रहा हूं मैं, स्टेट वाइज वहां पर आपकी कट ऑफ भी लिखी हुई थी। देखिए टायर वन एग्जाम की जो कट ऑफ थी वो तो बढ़ा के आपकी जो लिखी हुई थी वो तो थी, लेकिन उसके जस्ट बगल में एक और कट ऑफ लिखी हुई थी, जैसे कहीं थर्टी वन लिखा है, जैसे उत्तर प्रदेश के लिए थर्टी वन लिखा था, कुछ जगह पर थर्टी फाइव लिखा था, कुछ जगह पर ट्वेंटी सिक्स लिखा था। तो ये जो लिखे नंबर थे और उसके ऊपर लिखा था टायर टू मार्क्स, क्या लिखा था, टायर टू मार्क्स। तो आपके जो टायर टू एग्जामिनेशन हुआ था उसकी आपकी कट ऑफ लगी थी, क्या है, उसकी आपकी कट ऑफ लगी थी। लेकिन अलग-अलग स्टेट के हिसाब से, अलग-अलग स्टेट के हिसाब से अलग-अलग कट ऑफ यहाँ पर देखने को मिली थी। अब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट का क्वेश्चन था, सर मैं टायर वन में तो पास हो गया लेकिन लिस्ट में फिर भी नाम नहीं है। भाई मेरे से बहुत ज़्यादा स्टूडेंट ने कॉल करके भी पूछा, व्हाट्सअप पर भी पूछा कि सर टायर वन में तो मेरा, मान लीजिए उन्होंने बोला कि सर मेरे 83 मार्क्स बन रहे हैं और वहाँ पर एस टी कैटेगरी में सेवेंटी एटी गई है, लेकिन मेरा फिर भी लिस्ट में नाम नहीं, तो इसका कारण क्या है? तो इसका कारण सीधा सीधा कारण है कि यहाँ पर जो आपका टायर टू का एग्जाम था, यहाँ पर आप कोई ना कोई मिसिंग कर गए, यानी कि कोई ना कोई आपने गलती कर दी और आपका जो पासिंग मार्क्स था उससे ऊपर नहीं हो पाया। कई स्टूडेंट से मेरी बात हुई तो एक स्टूडेंट बोल रहा था कि सर मेरे 87 मार्क्स हैं और मेरा टायर वन से मतलब जो कट ऑफ है वो हाई जा रहा है, यानी कि जो 83 के समथिंग थी ओबीसी या एसटी कैटेगरी की थी, तो उस स्टेट के हिसाब से तो बोल रहा था कि सर मेरे नंबर तो अच्छे हैं, ऊपर जा रहा है, कट ऑफ से भी ऊपर जा रहा है, मेरे खुद के स्टेट में ऊपर जा रहा है, लेकिन मेरा नहीं है। मैंने पूछा क्या दिक्कत थी, तो उसने स्पष्ट रूप से बोला कि सर मैंने थंब जो थंब लगाना था उसमें गलती कर दी थी। मैंने बोला ऐसा क्यों गलती की, तो उसने बोला कि सर जो एग्जामिनर था उस टाइम पर, तो उस एग्जामिनर ने बोला लेफ्ट लगाओ, मैंने राइट लगा दिया। फिर मैंने उनसे बोला कि यहाँ पर तो राइट लगाना है, तो उन्होंने बोला था कि आप इसको लगा दीजिए। फिर वहाँ पर उन्होंने साइन वगैरह किए, तो एसएससी ने इस बात को नहीं माना, यानी कि एसएससी ने आपके मिस्टेक को बिल्कुल भी नहीं माना। एक परसेंट भी एसएससी ने आपकी मिस्टेक को, चाहे छोटी मिस्टेक हो चाहे बड़ी मिस्टेक हो, एसएससी ने उसे हल्के में नहीं लिया। इसी के आधार पर एक अनुमान लगा रहा हूं मैं आपको, उसके आधार पर बता रहा हूं, क्योंकि जिस तरीके से मेरी स्टूडेंट्स की बात हो रही है तो उन स्टूडेंट्स ने बोला था कि टायर वन में तो हम पास हो गए लेकिन लिस्ट में नाम नहीं है, तो इसका कारण था उनको टायर टू में डिसक्वालीफाई कर दिया गया। एक तरीके से इमेजिनरी यूएफएम ही हो गया। नहीं यूएफएम तो नहीं लगाया, लेकिन बोल सकते हैं एक तरीके से आपने गलती की, तो इसी का ये मतलब एक तरीके से अंजाम था। अब बात करने वाले हैं, देखिए मैंने दोनों बात आपको बता दी कि टायर वन में पास हैं फिर भी लिस्ट में नाम नहीं, तो इसका कारण है आपने कोई ना कोई मिस्टेक की थी और आपका जो ऐसे था और लेटर राइटिंग लिखी थी तो उसमें आपने कोई ना कोई गलती की थी, उसकी वजह से ही या आपकी राइटिंग ज़्यादा अच्छी नहीं थी, मतलब बहुत ज़्यादा ख़राब ख़राब थी आपकी राइटिंग, आपने बस जल्दी जल्दी में उल्टा सीधा लिख दिया, कुछ भी लिख के चले आ गए, तो उसमें टायर टू डिस्क्रिप्टिव पेपर में आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया वहाँ पर, तो इस वजह से आपका लिस्ट में नाम नहीं आया, यानी कि टायर टू में आप डिस्क्वालीफाई हो गए। आपका लिस्ट में नाम तभी आता है जब आप टायर वन को क्वालिफाई करते हैं और टायर टू को भी क्वालिफाई करते हैं। अब बात करते हैं जिन जो फेल हुए हैं उनको क्या मौका मिलेगा? जी नहीं, अब उनको मौका नहीं मिलेगा, यानी कि जो फेल हो गए उनको मौका नहीं है, वो तो अब न्यू वैकेंसी की तैयारी अच्छे से करें। अब बात करते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में। तो बहुत ज़्यादा स्टूडेंट की डिमांड थी कि सर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में बता दिया जाए, तो स्पष्ट रूप से देखिए नोट कर लीजिए आप, टेंथ क्लास की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए, ओरिजिनल मार्कशीट। देखिए जो आपकी जेरोक्स कॉपी है यानी फोटो स्टेट फोटो कॉपी है वो तो आपके पास टेंथ क्लास की है और आपकी ट्वेल्थ क्लास की भी आपके पास होनी चाहिए। देखिए मैं स्पष्ट रूप से बोलता हूँ कि आप जब आ, हाँ, जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, जब वहाँ पर जाओ तो वहाँ पर आप अपने सभी ओरिजिनल सर्टिफिकेट लेकर ही जाना। देखिए टेंथ क्लास की ये SSC MTS की वैकेंसी होती है, लेकिन आप ट्वेल्थ क्लास की मार्कशीट भी लेकर जाना भाई, लेकर जाना, लेकर जाने में कोई दिक्कत तो है नहीं। अब आपके फ़ोटोज़ की बात करें तो फ़ोटोज़ कितने चाहिए, तो उसमें तो बताया गया है कि सात से दस के करीब फ़ोटो लगभग इतने ही बताया गया नोटिफिकेशन में, आप देख लीजिएगा, वैसे अभी आ जाएगा, इसके बारे में बता देंगे वो कि डॉक्यूमेंट में क्या-क्या चाहिए। तो सात से दस फ़ोटो नहीं, मैं बोलूँगा कम से कम पंद्रह से बीस फ़ोटो लेके जाना भाई, बिल्कुल मिस्टेक मत करो, क्योंकि ये भी आपका एक सिलेक्शन का पार्ट होता है, कहीं भी आप मिस्टेक मत करो। तो कम से कम पंद्रह से बीस, मैं तो ये बोल रहा हूँ कि बीस फोटो तो कम से कम लेकर जाइएगा, जिसमें आपके पासपोर्ट साइज फोटो तो होने ही चाहिए आपके पास ट्वेंटी, कम मत लेके जाओ कभी, मतलब एक भी मिस्टेक आपकी होनी नहीं चाहिए। इसके बाद बात करें कि आपकी जो आइडेंटिटी, आइडेंटिटी प्रूफ है वो भी आपके पास होना चाहिए। उसमें बोला गया है आपका आधार कार्ड वैलिड है, आपका वोटर कार्ड वैलिड है, आपका ड्राइविंग लाइसेंस वैलिड है, आपका जो पैन कार्ड है वैलिड है। तो देखिए उसमें स्पष्ट रूप से लिखा है जिस पर आपकी फ़ोटो अच्छी लगी हो, मतलब फ़ोटो हो वो, यानी कि आधार कार्ड तो आपका चाहिए ही चाहिए, बिल्कुल आधार कार्ड की तो ले जाना ही ले जाना है, ये तो ठान लो। और आपका जो मतलब पैन कार्ड है, अगर आपका पैन कार्ड बना हुआ है तो पैन कार्ड ले जाइएगा, या फिर पैन कार्ड नहीं तो वोटर कार्ड, यानी कि दो आईडी प्रूफ आप साथ में ले जाइएगा। एक एक करके मैं दिखा देता हूँ आपको। देखिए आप यहाँ से स्पष्ट रूप से देख सकते हैं डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड फॉर वेरिफिकेशन। तो यहाँ पर सर्टिफाइड ट्रू कॉपीज और photo stat copies of the certificate will not be accepted in any case, यानी कि सिर्फ फोटो कॉपी आपकी एक्सेप्ट नहीं की जाएंगी, आपकी ओरिजिनल सर्टिफिकेट भी आपको ले जाना चाहिए, ले जाना होगा, यानी फोटो कॉपी के साथ ओरिजिनल सर्टिफिकेट भी ले जाइएगा। Original certificate will be return after the verification, verification के बाद आपके ओरिजिनल सर्टिफिकेट को क्या कर दिया जाएगा, वापस कर दिया जाएगा। इसके बाद given below is the list of document that are to be carried यहाँ पर लिखा हुआ है। तो क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट टेंथ क्लास की आपकी सर्टिफिकेट होना चाहिए, ओरिजिनल मार्कशीट, ट्वेल्थ क्लास का original marksheet, proof of identity, PAN card, Aadhaar card, voter card कोई भी चलेगा, ईटीसी। तो इसमें से आप पैन कार्ड, आधार कार्ड जरूर ले जाइएगा। अगर पैन आधार कार्ड तो सबके पास होगा, पैन कार्ड नहीं है तो आप वोटर कार्ड ले जाइएगा, वोटर कार्ड नहीं है तो ड्राइविंग लाइसेंस ले जाइएगा। आधार कार्ड के साथ में कम से कम दो आइडेंटिटी प्रूफ आप जरूर ले जाइएगा। इसके बाद बात करें डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स मैं बोलूँगा कम से कम ट्वेंटी लेके जाना, बीस से कम मत लेके जाना, ठीक है, कम से कम बीस। Category certificate for the reserve category candidates के लिए यहाँ पर मतलब जो कास्ट सर्टिफिकेट होता है वो ले जाना है। प्रूफ ऑफ रेजिडेंस भी आपको ले जाना होगा। आपके पास जो ओबीसी सर्टिफिकेट है, जिन कैंडिडेट का ओबीसी सर्टिफिकेट, जिन कैंडिडेट का ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट है, ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट जरूर ले जाइएगा। ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट वाले कैंडिडेट तो बिल्कुल मत भूलिएगा, ओबीसी वाले भी बिल्कुल ना भूलिएगा। एससी एसटी कैटेगरी के जो कैंडिडेट है वो भी जरूर ले जाइएगा आपका एससी एसटी का आ, मतलब आ, जो आपका सर्टिफिकेट है। तो जो स्टूडेंट जनरल के हैं वो क्या ले जाएंगे, तो जनरल कैटेगरी कैटेगरी के स्टूडेंट जिन्होंने ईडब्ल्यूएस फिलअप किया था, जनरल कैटेगरी के जिन्होंने ईडब्ल्यूएस फिलअप किया था तो उनको ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट ले जाना है। तो यही मुझे आज की इस वीडियो में मतलब न्यूज़ देनी थी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इस वीडियो का टारगेट रखते हैं वन थाउजेंड लाइक का। और हाँ, इस वीडियो को हंड्रेड लोगों को शेयर करना है, कम से कम सौ स्टूडेंट को शेयर करना है इस वीडियो को। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।